दोस्तों, आज हम सुनेंगे munshi premchand द्वारा लिखी हुई कहानी poos ki raat. पूस का मतलब होता है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से जो पौष का महीना होता है, और पौष के महीने में बहुत ही ज़्यादा ठंड होती है। तो ये कहानी ऐसी ही एक कड़कड़ती ठंडी वाली रात की कहानी है। अ, अगर आपको ये कहानी और इसका वर्णन अच्छा लगे तो प्लीज़ ये वीडियो को Like करें, मेरी चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशंस ऑन रखें, जिससे मुझे ऐसी और कहानियाँ आपके लिए लाने में प्रेरणा मिले। तो आइए सुनते हैं munshi premchand द्वारा लिखी हुई कहानी poos ki raat. halku ने आकर स्त्री से कहा, सहना आया है, लाओ जो रुपये रखे हैं उसे दे दूं, किसी तरह गला तो छूटे। munni झाड़ू लगा रही थी, पीछे फिरकर बोली, तीन ही तो रुपए हैं, दे दोगे तो कंबल कहाँ से आवेगा? माघ poos ki raat हार में कैसे कटेगी? उससे कह दो फसल पर दे देंगे, अभी नहीं। halku एक क्षण अनिश्चित दशा में खड़ा रहा। पूस सिर पर आ गया। कंबल के बिना हार में रात को वह किसी तरह सो नहीं सकता, मगर सहना मांगे मानेगा नहीं। गुड़किया जमावेगा, गालियां देगा, बला से जाड़ों में मरेंगे, बला तो सिर से टल जाएगी। ये सोचता हुआ वह अपना भारी भरकम डील लिए हुए, जो उसके नाम को झूठा सिद्ध करता था, स्त्री के समीप आ गया और खुशामद करके बोला, दे दे, गला तो छूटे, कंबल के लिए कोई और दूसरा उपाय सोचेंगे। munni उसके पास से दूर हट गई और आंखें तरेरती हुई बोली, कर चुके दूसरा उपाय, जरा सुनो तो कौन सा उपाय करेंगे? कोई खैरात दे देगा क्या? न जाने कितनी बाकी है जो किसी तरह चुकने ही नहीं आती। मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते? मर मर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी हुई। बाकी चुकाने के लिए ही तो हमारा जन्म हुआ है। पेट के लिए मजदूरी करो, ऐसी खेती से बाज आए, मैं रुपए नहीं दूंगी ना, मैं नहीं दूंगी। halku उदास होकर बोला, तो क्या गाली खाऊं क्या? munni ने तड़प कर कहा, गाली क्यों देगा, उसका राज है क्या? मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भौहें ढीली पड़ गई।
halku के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था, वह मानो एक भीषण जंतु की भांति उसे घूर रहा था। उसने जाकर आले पर से रुपये निकाले और लाकर halku के हाथ पर रख दिए। फिर वह बोली, तुम छोड़ दो अब की से खेती। मजूरी में सुख से एक रोटी तो खाने को मिलेगी, किसी की धौंस तो नहीं रहेगी। अच्छी खेती है, मजूरी करके लाओ, वह भी उसी में झोंक दो। उस पर से धौंस। halku न रुपये लिए और इस बात पर बाहर चला, मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा है। उसने मजूरी से एक एक पैसा काट काट कर तीन रुपये कंबल के लिए जमा किए थे। वह आज निकले जा रहे थे। एक एक पग के साथ उसका मस्तक पानी दीनता से भार से दबा जा रहा था। पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे भी ठिठुरते हुए मालूम होते थे। halku अपने खेत के किनारे ऊख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बांस के खटाले पर अपनी पुरानी गाढ़े की चादर ओढ़े पड़ा कांप रहा था। ऊख का मतलब होता है गन्ना। खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता jabra पेट में मुंह डाले सर्दी से कू कू कर रहा था। दोनों में से एक को भी नींद नहीं आ रही थी। halku ने घुटनियों को गर्दन में चिपकाते हुए कहा, क्यों रे jabra, जाड़ा लगता है? कहता तो था घर में पुआल पर लेट रहे, तो यहाँ क्या लेने आए थे? अब खाओ ठंड, मैं क्या करूं? जानते थे यहाँ हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ, दौड़े दौड़े आगे आगे चले आए। अब रो नानी के नाम को। jabra ने पड़े पड़े दुम हिलाई और अपनी कू कू को दीर्घ बनाता हुआ कहा, कल से मत आना मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। ये रान पछुआ न न जाने कहाँ से बर्फ ले आई है। उठू फिर फिर एक चिल्लम भरूं, किसी तरह रात तो कटे। आठ चिल्लम तो पी चुका, ये खेती का मजा है। और एक भगवान ऐसे पड़े हैं जिनके पास जाड़ा आए तो गर्मी से घबरा कर भागे। मोटे मोटे गद्दे, लिहाफ, कंबल, मजाल है जाड़े का गुजर हो जाए। जकदीर की खूबी, मजूरी हम करें, मजा दूसरे लूटे। halku उठा, गड्ढे में से जरा सी आग निकालकर चिल्लम भरी। jabra भी उठ बैठा। halku ने चिल्लम पीते हुए कहा, पिएगा चिल्लम? जाड़ा तो क्या जाता है, हाँ जरा मन बदल जाता है।
jabra ने उनके मुंह की ओर प्रेम से छलकती हुई आंखों से देखा। halku ने कहा, आज और जाड़ा खा ले, कल से मैं यहाँ पुआल बिछा दूंगा, उसी में घुसकर बैठना, तब जाड़ा न लगेगा। jabra ने अपने पंजे पंजों को उसकी घुटनियों पर रख दिया और उसके मुंह के पास अपना मुंह ले गया। halku को उसकी गर्म सांस लगी। चिल्लम पीकर halku फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ हो अब की तो मैं सो जाऊंगा। पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कंपन होने लगा। कभी इस करवट लेटता, कभी उस करवट, पर जाड़ा किसी पिशाच की भांति उसकी छाती को दबाए हुए था। जब किसी तरह न रह गया और किसी तरह ना रहा गया, उसने jabra को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपाकर उसे अपनी गोद में सुला लिया। कुत्ते की देह से जाने कैसी दुर्गंध आ रही थी, पर वह उसे अपनी गोद में चिपटाए हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों से उसे नहीं मिला था। jabra शायद यह समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और halku की पवित्र आत्मा में तो उस कुत्ते के प्रति घृणा की गंध तक न थी। अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई को भी वह इतनी ही तत्परता से गले लगा था। वह अपनी दीनता से आहत नहीं था जिसने आज उसे इस दशा को पहुंचा दिया। नहीं तो इसी अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए थे और उनका एक एक अणु प्रकाश से चमक रहा था। सहसा jabra ने किसी जानवर की आहट पाई। इस विशेष आत्मीयता ने उसमें एक नई स्फूर्ति पैदा कर दी थी जो हवा के ठंडे झोंकों को तुच्छ समझती थी। वह झपट कर उठा और छपरी से बाहर आकर भूंकने लगा। halku ने उसे कई बार चुमकार कर बुलाया, पर वह उसके पास न आया। हार में चारों तरफ दौड़ दौड़ कर भूंकता रहा। एक क्षण के लिए आ भी जाता तो तुरंत ही फिर दौड़ता। कर्तव्य उसके हृदय में अरमान की भांति ही उछल रहा था। एक घंटा और गुजर गया। रात ने शीत को हवा से धधकना शुरू किया। halku उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर को उसमें छुपा लिया। फिर भी ठंड कम न हुई। ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है, धमनियों में रक्त की जगह हीम बह रही है। उसने झुककर आकाश की ओर देखा। अभी कितनी रात बाकी है? सप्तर्षि अभी आकाश में आधे भी नहीं चढ़े। ऊपर आ जाएंगे तब कहीं सवेरा होगा। अभी पहर से ऊपर रात है। halku के खेत से कोई एक गोली के टप्पे पर आमों का एक बाग था। पतझड़ शुरू हो गई थी। बाग में पत्तियों को ढेर लगा हुआ था। halku ने सोचा, चलकर पत्तियाँ बटोर लूँ और उन्हें जलाकर खूब तापूं। रात को कोई मुझे पत्तियों बटारते देखे तो समझे कि कोई भूत है। कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा हो, मगर अब तो बैठे नहीं रहा जाता। उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड़ लिए और उनका एक झाड़ू बनाकर हाथ में सुलगता हुआ उपला लिए बगीचे की तरफ चला। jabra ने उसे आते देखा, पास आया और दुम हिलाने लगा। halku ने कहा, अब तो नहीं रह जाता जबरू, चलो बगीचे में पत्तियों को बटोर कर तापे, टोटे हो जाएंगे तो फिर आकर सोएंगे, अभी तो बहुत रात है। जबरू ने कू कू करे सहमति प्रकट की और आगे बगीचे की ओर चला। बगीचे में खूब अंधेरा छाया हुआ था और अंधकार में निर्दय पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जाता था। वृक्षों से ओस की बूंदें टप टप नीचे टपक रही थी। एकाएक एक झोंका मेहंदी के फूलों की खुशबू लिए हुए आया। halku ने कहा, कैसी अच्छी महक आई जबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंध आ रही है। jabra को कहीं जमीन पर एक हड्डी पड़ी मिल गई थी, उसे चिंचोड़ रहा था। halku ने आग जमीन पर रख दी और पत्तियों को बटोरने लगा। जरा देर में पत्तियों का ढेर लग गया था। हाथ ठिठुरे जाते थे, नंगे पांव गले जाते थे और वह पत्तियों का पहाड़ खड़ा कर रहा था। इसी अलाव में वह ठंड को जलाकर भस्म कर देगा। थोड़ी देर में अलावा जल उठा। उसकी लौ ऊपर वाले वृक्ष की पत्तियों को छू छू कर भागने लगी। उस अस्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते थे मानो उस अथाह अंधकार को अपने सिरों पर संभाले हुए हो। अंधकार से उस अनंत सागर में यह प्रकाश एक नौका के समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता था। halku अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था। एक क्षण में उसने दोहर उतारकर बगल में दबा ली, दोनों पांव फैला दिए, मानो ठंड को ललकार रहा था, तेरे जी में आए सोकर। ठंड की असीम शक्ति पर विजय पाकर वह विजय गर्व को हृदय में छिपा न सकता था। उसने jabra से कहा, क्यों jabra, अब ठंड नहीं लग रही है? jabra ने कू कू करके मानो कहा, अब क्या ठंड लगती ही रहेगी, पहले से यह उपाय ना सूझा, नहीं तो इतनी ठंड क्यों खाते। jabra ने पूंछ हिलाई।
अच्छा आओ, इस अलाव को कूद कर पार करे, देखे कौन निकल जाता है। अगर जल गए तो बचा, तो मैं दवा नहीं करूंगा। jabra ने उस अग्नि राशि की ओर कातर नेत्रों से देखा। munni से कल न कह देना, नहीं तो लड़ाई करेगी। यह कहता हुआ वह उछला और उस अलाव के ऊपर से साफ निकल गया। पैरों में जरा लपट लगी, पर वह कोई बात नहीं थी। jabra आग के गिर्द घूमकर उसके पास आ खड़ा हुआ। halku ने कहा, चलो चलो, इसकी सही नहीं, ऊपर से कूद कर आओ। वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया। पत्तियां जल चुकी थी। बगीचे में फिर अंधेरा छा रहा था। राख के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी, जो हवा का झोंका आने पर जरा जाग उठती थी, पर एक क्षण में फिर आंखें बंद कर लेती थी। halku ने फिर चादर ओढ़ ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीत गुन गुनगुनाने लगा। उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर ज्यों-त्यों शीत बढ़ती जाती थी उसे आलस्य दबाए लेता था। jabra जोर से भूंक कर खेत की ओर भागा। halku को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक झुंड खेत खेत में आया है। शायद नील गायों का झुंड था। उनके कूदने दौड़ने की आवाज़ें साफ कान में आ रही थी। फिर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में चर रही है। उनके चबाने की आवाज़ चर चर चुनाई देने लग सुनाई देने लगी। उसमें दिल ने कहा, नहीं, jabra के होते हुए कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता। नोच ही डालेगा, मुझे भ्रम हो रहा है। कहाँ, अब तो कुछ नहीं सुनाई देता, मुझे भी कैसा धोखा हुआ। उसने जोर से आवाज लगाई, jabra, jabra. jabra भूंकता रहा, उसके पास न आया। फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली। अब वह अपने को धोखा न दे सका। उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था। कैसा दंदाया हुआ बैठा था। इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दौड़ना असह्य जान पड़ा। वह अपनी जगह से नहीं हिला। उसने जोर से आवाज लगाई, हिलो, हिलो, हिलो। jabra फिर भूंक उठा। जानवर खेत चर रहे थे, फसल तैयार है। कैसी अच्छी खेती थी, पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश किए डालते हैं। halku पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला, पर एकाएक हवा का ऐसा ठंडा चुभने वाला बिच्छू के डंक सा झोंका लगा कि वह फिर बुझते हुए अलाव के पास आ बैठा और राख को कुरेद कर अपनी ठंडी देह को गरमाने लगा।
jabra अपना गला फाड़ डालता था, नील गाय खेत का सफाया किए डालती थी और halku गर्म राख के पास शांत बैठा हुआ था। अकर्मण्यता के रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जकड़ रखा था। उसी राख के पास गर्म जमीन पर वही चादर ओढ़कर सो गया। सवेरे जब उसकी नींद खुली तब चारों तरफ धूप फैली गई थी और munni कह रही थी, क्या आज सोते ही रहोगे? तुम यहाँ आकर रम गए और उधर सारा खेत चौपट हो गया। halku ने उठकर कहा, क्या तू खेत से होकर आ रही है? munni बोली, हाँ, सारे खेत का सत्यानाश हो गया। भला ऐसा भी कोई सोता है? तुम्हारे यहाँ मंडिया डालने से क्या हुआ? halku ने बहाना किया, मैं तो मरते मरते बच गया, तुझे अपने खेत की पड़ी है। पेट में ऐसा दर्द हुआ, ऐसा दर्द हुआ कि मैं नहीं जानता हूँ। दोनों फिर खेत के डांड पर आए। देखा कि सारा खेत रौंदा पड़ा हुआ है और jabra मंडैया के नीचे चित लेटा है, मानो प्राण ही न हो। दोनों खेत की दशा देख रहे हैं। munni के मुख पर उदासी छाई थी, पर halku प्रसन्न था। munni ने चिंतित होकर कहा, अब मजदूरी करके मालगुजारी भरनी पड़ेगी। halku ने प्रसन्न मुख से कहा, रात को ठंड में यहाँ सोना तो नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, ये थी munshi premchand की कहानी poos ki raat. आशा करती हूँ ये कहानी और उसका वर्णन आपको अच्छा लगा। धन्यवाद।